Now page number 23, changing the screen saver. अब हम कैसे स्क्रीन सेवर है ना, हम कैसे चेंज कर सकते हैं स्क्रीन सेवर को। सबसे पहले हम जान लेते हैं स्क्रीन सेवर होता क्या है। When a computer is turn on the left left idle for some time, a picture automatically appears on screen. This is called the screen saver. जब हम computer को ऑन करते हैं, टर्न ऑन करते हैं और कुछ देर के लिए उसे छोड़ देते हैं, ठीक है, ऑटोमेटिकली उसमें एक कोई पिक्चर दिखाई देती है, तो वो क्या कहलाई जाती है, उसको हम स्क्रीन सेवर कहते हैं। Okay, when you press any key on the keyboard और move the mouse, the screen saver disappears and the computer gets back to its normal screen. जब हम कोई भी हम अपने कीबोर्ड में से कोई भी की को प्रेस करते हैं या अपने माउ, माउस को मूव करते हैं, ठीक है, जो, जो हमारा जो स्क्रीन सेवर जो दिखाई देता है वो डिसअपियर्स हो जाता है और computer नॉर्मल स्क्रीन में आ जाता है। Okay, a screen saver can be still और मूविंग। ए स्क्रीन सेवर कैसा हो सकता है, एक स्टिल हो सकता है, माने है ना, एक जगह ठहरा हुआ हो सकता है और वो मूव करता हुआ भी हो सकता है, ठीक है। To set a screen saver follow this step. अब हमें कोई स्क्रीन सेवर हमें सेट करना है तो हमें ये स्टेप हमें फॉलो करने पड़ेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, right click in the empty area on the desktop. सबसे पहले एम्प्टी एरिया पे हम यहाँ पे क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक मीनू यहाँ पे अपीयर्स हो जाएगा, ठीक है। दिस इन दिस मीनू, ठीक है, क्लिक द पर्सनलाइज। हम यहाँ पे पर्सनलाइज दिखाए, यहाँ पे पर्सनलाइज ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे विंडो अपीयर्स हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा क्या होगा, इन द पर्सनलाइज है ना window, click the screen saver. फिर हम यहाँ पे आ जाएगा हमारा ऐसा विंडो ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पे हमारा आ जाएगा स्क्रीन सेवर ऑप्शन आएगा, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। The screen, the screen saver dialog box जो होता है, यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स होता है स्क्रीन सेवर का, ये हमें दिखाई देगा। ओके, फिर उसके बाद क्या होगा, choose a screen saver from the screen saver box. अब हम, हम क्या करेंगे, यहाँ से हम अपनी कोई भी पिक्चर हम सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से हम कोई भी पिक्चर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा दिखाई दे रहा है स्क्रीन सेवर बॉक्स से, ठीक है, choose screen saver box. Okay, यहाँ पे हम, हम यहाँ पे इस बॉक्स पे हम क्लिक करेंगे। फिर सेट टाइम फॉर अपीयर, और हमारे यहाँ पे टाइम है, हम यहाँ पे टाइम मेंशन करेंगे कि कितने टाइम के बाद हमें वो दिखाई देगा, ठीक है। फिर click on the preview button to see how screen saver will look like. अब हम यहाँ पे प्रीव्यू पे करेंगे कि हमें यहाँ पे कैसा दिखाई देगा, स्क्रीन पे हमें कैसा दिखाई देगा, हम उसका प्रीव्यू देखेंगे। व्हेन यू आर सेटिस्फाइड, जब हम सेटिस्फाइड हो जाएँगे कि हाँ ठीक दिख रहा है, फिर हम क्या करें, अप्लाई बटन आएगा यहाँ पे, फिर हम यहाँ पे अप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे। फिर उसके लास्ट में हम यहाँ पे ओके बटन आएगा, फिर लास्ट में हम यहाँ पे ओके बटन कर देंगे, ठीक है। In this way we can change the screen saver. Okay students, we will continue in next video.